हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Study Alert के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। आशा उम्मीद करता हूं कि आप सभी की सीईटी की तैयारी एकदम अच्छी चल रही है और सभी प्यारे विद्यार्थियों को सीईटी एग्जाम की अग्रिम शुभकामनाएं। देखो विद्यार्थियों, अपनी रेगुलर क्लासेस चल रही है, एक बार फिर से मैं आपके बीच में सीईटी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की क्लास है ये लेकर आ गया हूँ। इस क्लास में आपके जितने भी सीईटी के सब्जेक्ट है, जैसे rajasthan GK, India GK, current affair, science, math, reasoning, computer, Hindi, English, सबकी क्वेश्चन आपके बीच में लेकर आया हूँ। लगभग आज की आपकी क्लास ये 45 से 40 मिनट की क्लास होगी, एकदम अच्छे से देख लेना। बस आपको एक वादा करना है कि कहीं पे भी आप क्लास को स्किप नहीं करोगे, एक सिंगल क्वेश्चन को आपको मिस मत करना है, सारे सारे क्वेश्चन आपको देखने हैं। अंत में आप खुद कमेंट करके बोलोगे कि सर जी क्लास में मजा आ गया। तो क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं, ज़्यादा कुछ देरी नहीं करेंगे। देखो विद्यार्थियों, आज मैं आपको ये नहीं बोलूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है, आपकी इच्छा हो तो कर देना, नहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब करना इंपॉर्टेंट नहीं है, आपकी सीटी पास हुई है आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो देखो विद्यार्थियों, आप सभी को मैं बता देना चाहता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब करो या फिर ना करो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये अपना टेलीग्राम चैनल है, इसको जरूर ज्वाइन कर लेना। देखो यहाँ पे मैं आपको सीटी के जितने भी आपके, आपके rajasthan GK के ओल्ड क्वेश्चन है, एक तो वो मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, जितने भी आपके rajasthan GK के ओल्ड प्रश्न है वो मैंने टेलीग्राम पर डाल दी है, प्लस में जितनी भी पीडीएफ है वो डाल दी है, और प्लस में आपके जितने भी नोट्स है वो सारे के सारे आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। इसलिए मैं आप सभी को बोल रहा हूँ, ये टेलीग्राम चैनल है, ये आपका जोरावर ऑफिशियल नाम से, इसको आपको ज्वाइन करना है प्रत्येक विद्यार्थी को। सर हम ज्वाइन कैसे करें, या तो आप अपने मोबाइल में टेलीग्राम पर सर्च कर लेना जोरावर ऑफिशियल, ठीक है, आपके सामने चैनल आ जाएगा। लगभग आपके यहाँ पे 7000 के समथिंग विद्यार्थी जुड़ चुके हैं, तो उसको ज्वाइन कर लेना। या फिर आपका बेस्ट तरीका रहेगा, कमेंट बॉक्स में मैंने लिंक दे रखी है, उसके थ्रू आपको ज्वाइन कर लेना है। कमेंट बॉक्स आप ओपन करोगे या फिर आप डिस्क्रिप्शन है ना, डिस्क्रिप्शन उसके नीचे देखोगे तो आपको लिंक मिल जाएगी। कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन दोनों जगह मैंने लिंक दे रखी है, उसको, उसके थ्रू आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। वहाँ पर आपको old question, important PDF, important question, important notes सारे कुछ प्रोवाइड करवा रखे हैं, उनको आप जरूर देख लेना भाई। आपको पता है अंतिम समय में आपको जितना ज़्यादा आप रिवीजन कर सकोगे उतना ही आपका फायदा होगा। आप क्लास देखोगे कोई मान लो मैराथन, उसमें आपके 12 घंटे लगेंगे और आप अगर पीडीएफ पढ़ोगे तो आप सभी पीडीएफ एक घंटे में पढ़ लोगे। इसलिए बोल रहा हूँ ये टेलीग्राम चैनल आपको ज्वाइन करना जरूर है। अब देखो क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं, ज़्यादा कुछ देरी नहीं करेंगे। टेलीग्राम चैनल आप जरूर ज्वाइन कर लेना, मैंने लिंक दे रखी है। अब देखो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने आ गया है कि भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर स्थित है। जैसे चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, ये थोड़ा सा पहला ही क्वेश्चन आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है, इंडिया जीके से सारे सब्जेक्ट के क्वेश्चन डाले, बस आप कहीं पे स्किप मत करना। सतलज पर है, गंगा पर है, रावी पर है या फिर व्यास पर है। तो भाखड़ा नांगल परियोजना है विद्यार्थियों, ये आप सभी को पता है कहां पर है, ये आपके सतलज नदी के किनारे स्थित है। विकल्प नंबर 1 बताने वाले सारे के सारे राइट हो जाएंगे। उसके बाद देखो विद्यार्थियों, आपका अगला प्रश्न क्या पूछा गया कि कौन सा वाक्य शुद्ध है। देखो विद्यार्थियों, मैं आपको बताता हूँ, हिंदी में एक क्वेश्चन आपका इस टाइप से आएगा, एक नहीं शायद दो क्वेश्चन आएंगे। एक तो आपका पूछा जाएगा शुद्ध वाक्य, एक पूछा जाएगा अशुद्ध वाक्य। तो प्रश्न में पूछा है कि कौन सा वाक्य आपका शुद्ध है। देखो इस क्वेश्चन में, इस टाइप के क्वेश्चन में आपको सारे ही ऑप्शन क्या लगेंगे, राइट लगेंगे। जैसे एक तो बोल रहा है नौजवान युवकों को आगे आना चाहिए, ये गलत हो जाएगा। इसमें क्या होता कि नौजवान युवकों को आगे बढ़ना चाहिए। इसके बाद फिर क्या हुआ, ये गलत है। इसके बाद क्या हुआ, ये आपका सही हो जाता।
उसके बाद देखिए ये कैसे संभव हो सकता है, ये कैसे संभव है, ये आपका सही हो जाता लेकिन ये अभी गलत है। तो सर जी इसमें राइट कौन सा हो जाएगा? विकल्प नंबर आपका तीन है ना, ये राइट हो जाएगा। देश भर में यह बात फैल गई। लगभग विद्यार्थियों आपकी पैंतीस मिनट की क्लास होने वाली है, एकदम अच्छे से आपको क्लास को देखना है भाई। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या है कि राजस्थान का गजेटियर कहा जाता है। ये अच्छा प्रश्न है आपका, इस पर आप स्टार लगा सकते हो। राजस्थान का गजेटियर कहा जाता है, जैसे दयालदास ख्यात को कहा जाता है, या फिर मारवाड़ परगनारी विगत को कहा जाता है, या फिर वीर वीर विनोद को कहा जाता है, या फिर नैण श्री ख्यात को कहा जाता है। तो आप सभी को पता है राजस्थान का गजेटियर किसको कहा जाता है? ये आपके कहा जाता है मारवाड़ परगनारी विगत को। किसको कहा जाता है? मारवाड़ परगनारी विगत को कहा जाता है। एक बात आपको ध्यान रखनी है, मारवाड़ परगनारी विगत की रचना किसने की थी? मुहणोत नैणसी ने की थी। ये भी बात आपको साथ में ऐड करनी है। अगर आपको पूछ लिया जाए कि मारवाड़ परगनारी विगत के लेखक कौन है तो आप क्या बताओगे? मुहणोत नैणसी है। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद विद्यार्थियों आपका अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है थोड़ा सा राजस्थान के इतिहास में पित्थल के नाम से कौन प्रसिद्ध है? ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इस पर आप स्टार लगा लेना। राजस्थान के इतिहास में आपके पित्थल के नाम से कौन प्रसिद्ध है? महाराणा प्रताप, चंद्रसेन, पृथ्वीराज राठौड़ या फिर पृथ्वीराज सिसोदिया। तो इसमें आपका विकल्प नंबर कौन सा राइट हो जाएगा? इसमें आपका विकल्प नंबर तीन राइट हो जाएगा। यानी राजस्थान में जो आपके पित्थल के नाम से प्रसिद्ध है ये पृथ्वीराज राठौड़ हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे? पृथ्वीराज राठौड़। विकल्प नंबर आप तीन बताने वाले क्या हो जाओगे? सारे के सारे राइट हो जाओगे। अगला क्वेश्चन, उसके बाद प्यारे विद्यार्थियों अगला प्रश्न क्या पूछा गया है कि कीर्तर बावनी की किसकी करती है, किस जो कीर्तर बावनी है इसके आपके लेखक कौन है या फिर इसकी रचना किसने की थी? तो देखो कीर्तर बावनी है ना, इसकी रचना आपके दुरास आडा के द्वारा की गई। किसके द्वारा? दुरस आडा के द्वारा की गई। विकल्प नंबर आपका सी राइट हो जाएगा। एक आपकी आती है स्वतंत्र बावनी, एक और आती है आपकी, एक आपकी आती है स्वतंत्र बावनी। कौन सी आती है सर जी? स्वतंत्र बावनी आती है। उसकी रचना आपकी किसके द्वारा की गई थी? उसकी रचना तेज कवि के द्वारा की गई। ये दोनों ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है, दोनों को दिमाग में फिट कर लेना। एक ही क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगला क्वेश्चन, उसके बाद प्यारे विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या पूछा गया है कि प्रसिद्ध जैन तीर्थ स्थल श्री महावीर जी कौन सी, श्री महावीर जी में कौन सी होली खेली जाती है? प्रसिद्ध आपका जो जैन तीर्थ स्थल है ना, या फिर तीर्थ स्थली है श्री महावीर जी, वहां पर कौन सी होली खेली जाती है? ये आपके आर्ट आर्ट एंड कल्चर से इंपॉर्टेंट है। वहां पर कौन सी होली खेली जाती है ये बात बतानी है। लठमार होली या फिर डोलची मार होली या फिर पत्थर मार होली या फिर कोड मार होली। तो वहां पर आपकी कौन सी होली हो जाएगी? वहां पर सर जी आपकी लठमार होली खेली जाती है। कौन सी खेली जाती है? अरे लठमार। विकल्प नंबर एक बताने वाले सारे के सारे विद्यार्थी राइट हो जाएंगे। चलिए विद्यार्थी अगला क्वेश्चन देखिए। उसके बाद विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या है, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। लप्पा, लंपी, किरण, बांकड़ी, ये सभी क्या है? ये मैं बोल रहा हूं आपको इस टाइप से चार पांच नाम दिए जाएंगे, तीन चार, और फिर आपको पूछा जाएगा कि ये सभी क्या है। तो एकदम अच्छे से पढ़ लेना। जैसे लप्पा है, लंपी है, सॉरी लप्पा है, लप्पी है, किरण है और बांकड़ी है। तो ये सभी क्या हो जाएंगे? ये आपके राजस्थान में गोटे के विभिन्न प्रकार है। क्या है भाई?
राजस्थान में गोटे के क्या है? विभिन्न प्रकार है। विकल्प नंबर दो बताने वाले क्या हो जाएंगे? सारे के सारे विद्यार्थी राइट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद प्यारे विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है कि गोरादाई की छतरी का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? ये देख लो आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अभी। देखो आप सभी को पता है मारवाड़ की पन्ना दई, मारवाड़ की पन्ना दई किसको कहा जाता है? मारवाड़ की पन्ना दई, मारवाड़ की पन्ना दई कहा जाता है गोरादाई को। किसको कहा जाता है? गोरादाई को कहा जाता है। और गोरादाई ने आप सभी को पता है किसके जीवन को बचाया था? अरे अजीत सिंह के जीवन को बचाया था। किसके जीवन को बचाया था? अजीत सिंह के जीवन को। तो इन्होंने अजीत सिंह के जीवन को बचाया था, तो इसलिए अजीत सिंह ने गोरादाई की जो छतरी है इसका निर्माण करवाया था। किसने करवाया था? क्वेश्चन में क्या पूछा है कि गोरादाई की छतरी का निर्माण किसने करवाया, तो आप क्या बताओगे? अजीत सिंह ने। एक बात ध्यान रखना, गोरादाई की जो छतरी है ना वो आपके राजस्थान के जोधपुर जिले में है। अरे गोरादाई की छतरी कहां पर है? आपकी राजस्थान के जोधपुर जिले में है। विकल्प नंबर चार बताने वाले सारे के सारे विद्यार्थी राइट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखो विद्यार्थियों, उसके बाद प्यारे विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या है कि बरड़ किसान आंदोलन कब शुरू हुआ था? ये प्रमुख किसान आंदोलन है ना, यहां से एक क्वेश्चन कंफर्म बनेगा। प्रश्न क्या करें कि बरड़ किसान आंदोलन है ये आपका कब शुरू हुआ था? जैसे अप्रैल 1922, अप्रैल 1923, अप्रैल 1920, अप्रैल 1921। तो बरड़ किसान आंदोलन सर जी आपका हुआ था, ध्यान रख लेना, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अप्रैल 1922 में। और बरड़ किसान आंदोलन का जो नेतृत्व है ना वो आपका पंडित नैनूराम शर्मा के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा किया गया था रे? पंडित नैनूराम शर्मा के द्वारा किया गया। ये भी बात आपको साथ में ऐड करनी है। अगला क्वेश्चन, उसके बाद आपका अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन दो राज्यों की साझेदारी वाली झील है? अच्छा ये प्रश्न पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सी आपकी दो राज्यों की साझेदारी वाली झील है? जैसे चिल्का झील है ना, ये तो आपकी कहां पर है? ये तो सर जी आपकी उड़ीसा के अंदर है। ये तो कौन से राज्य में है? उड़ीसा के अंदर, भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। और पुलिकट झील है ना, पुलिकट, ये आपके दो राज्यों की साझेदारी वाली झील है। तो सर जी दो राज्य कौन कौन से? एक तो आपका है आंध्र प्रदेश, एक तो आपका कौन सा है? आंध्र प्रदेश है, एक आपका है तमिलनाडु। इन दो राज्यों की इसमें क्या है? साझेदारी है, या फिर ये दो राज्यों की साझेदारी वाली झील है। विकल्प नंबर आपका तीन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, उसके बाद प्यारे विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या है कि माता टीला बांध किस नदी पर बनाया गया? ये अच्छा प्रश्न आपके लिए। माता टीला बांध है ना आपका, ये किस नदी पर बनाया गया? बेतवा, सोन, गंडक या फिर मयूराक्षी। तो माता टीला बांध ये आपका हो जाएगा सर जी बेतवा नदी पर। कौन सी नदी पर हो जाएगा? बेतवा नदी पर हो जाएगा। विकल्प नंबर आपका यहाँ से एक राइट हो जाएगा। कौन सा राइट हो जाएगा? विकल्प नंबर आपका एक राइट हो जाएगा। एक बात आप विद्यार्थियों ये ध्यान रखना, आपकी जो नर्मदा नदी है ना, नर्मदा, नर्मदा, और एक आपकी जो सोन नदी है ना, सोन, एक तो आपकी कौन सी, एक तो आपकी है नर्मदा, एक आपकी कौन सी है सोन। इन दोनों नदियों का उद्गम है ना, ये आपका अमरकंटक से होता है। ये बात आपको साथ में ध्यान रखनी है। नर्मदा और अगर आपको पूछ लिया जाए सोन नदी का उद्गम कहाँ से होता है, अमरकंटक से, ये भी आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न, मैंने बोला था ना सब सब्जेक्ट के क्वेश्चन आपके डाले हैं। अगला प्रश्न, उसके बाद विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या है कि बिसलपुर परियोजना किस नदी पर बनी हुई है। देखो चंबल, माही, बनास, नर्मदा। बिसलपुर परियोजना है ना, ये आपकी कहां पर हो जाएगी, ये आपकी टोंक जिले के अंदर हो जाएगी सर जी। कहां पर हो जाएगी, टोंक जिले के अंदर। और बिसलपुर बांध है ना, इसका निर्माण कब हुआ था, इसका निर्माण उन्नीस सौ निन्यानवे में पूर्ण हुआ था। अगर आपको पूछ लिया जाए कि टोंक जिले में जो बिसलपुर बांध स्थित है उसका निर्माण किस वर्ष पूर्ण हुआ था, तो आप क्या बताओगे, उन्नीस सौ निन्यानवे में। लेकिन सर जी क्वेश्चन में क्या पूछा है कि यह जो परियोजना ये किस नदी पर है, तो ये आपकी हो जाएगी बनास नदी पर। कौन सी नदी पर हो जाएगी, बनास नदी पर हो जाएगी। विकल्प नंबर तीन बताने वाले सारे के सारे विद्यार्थी राइट हो जाएंगे। एक बार बात ध्यान से सुनना विद्यार्थियों, मैंने टेलीग्राम ज्वाइन करने का आपको इसलिए बोला है क्योंकि आपको पता है आपको टेलीग्राम पर एक तो नोट्स मिलेंगे, एक आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे, एक आपको नोट्स मिलेंगे और एक आपके ओल्ड जितने भी क्वेश्चन है वो सारे मिलेंगे, एक आपको पीडीएफ मिलेगी। इसलिए आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना। आप मान लो बारह बारह घंटे की यूट्यूब पर मैराथन लेते हो, दस घंटे की लेते हो, छः घंटे की लेते हो, वहाँ से दो क्वेश्चन भी नहीं आते हैं, फिर आप सोचते हो कि मैंने तो आंख फोड़ के बारह घंटे की मैराथन क्लास ली और दो परसेंट भी देखने को नहीं मिले। इसलिए बोल रहा हूँ अंतिम टाइम में आप ना तो यूट्यूब से क्लास लो, ना ही आप क्या करो बुक से पढ़ो, सिर्फ आप नोट्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और ओल्ड क्वेश्चन पढ़ो। ओल्ड क्वेश्चन नब्बे परसेंट तक रिपीट होते हैं, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं कि ओल्ड क्वेश्चन पढ़ो, आपका ज़्यादा फायदा होगा। बार बार कोई चीज़ को पढ़ो, अलग अलग चीज़ों को नहीं पढ़नी है, सिर्फ एक ही चीज़ को बार बार रटो ताकि आपकी याद हो जाए। इसलिए बोल रहा हूँ टेलीग्राम को आप अत्यावश्यक रूप से ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर आपको सभी प्रकार का स्टडी मटेरियल है ये मिल जाएगा। और टेलीग्राम आपको ज्वाइन करने के लिए एक तो कमेंट बॉक्स में लिंक दे रखी है, एक आपकी डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे रखी है, दोनों के थ्रू आप कहीं पर भी ज्वाइन कर लेना, लेकिन आपको ज्वाइन करना ही है। अगला प्रश्न, उसके बाद अगला प्रश्न क्या है कि किस राज्य में सर्वप्रथम पंचायती राज लागू किया गया था। ये एक अच्छा प्रश्न है भाई, पंचायती राज व्यवस्था है ना, ये सर्वप्रथम कहां पर लागू की गई, ये बात आपसे पूछी गई है। तो पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ है ये आपका हुआ था सर जी, कहां से हुआ था, ये आपके राजस्थान से हुआ था। राजस्थान में आपके नागौर से हुआ था, ये भी बात ध्यान रखनी है। राजस्थान में नागौर से उन्नीस सौ उनसठ में हुआ था और किसने किया था, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था। ये भी बात आपको साथ में ऐड करनी है। चलो अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद अगला प्रश्न क्या है कि कौन सी राजस्थान की प्रमुख फसल नहीं है। ये एक अच्छा प्रश्न है आपका, ये एक अच्छा प्रश्न है, इस पे स्टार लगा लो। निम्नलिखित में से कौन सी आपकी राजस्थान की एक प्रमुख फसल नहीं है, ये बात पूछी गई है। मूंगफली, गन्ना, बाजरा, मक्का। अरे आप बताओ, बाजरा तो आपको पता है राजस्थान की मुख्य फसल है भाई, ये खरीफ की है और राजस्थान में बोई जाती है और राजस्थान भारत में एक स्थान भी रखता है। मूंगफली उत्पादन में भी आपको पता है राजस्थान का भारत में दूसरा स्थान है और मक्का भी राजस्थान में बोया जाता है। किंतु परंतु बट जो गन्ना है ना, ये राजस्थान की मुख्य फसल नहीं है भाई। वैसे गन्ने का उत्पादन तो होता है, गन्ना की फसल इसको उगाया भी जाता है, लेकिन ये कोई मुख्य फसल नहीं है राजस्थान की। तो इसमें ना विकल्प नंबर दो राइट हो जाएगा। गन्ना तो आपको पता है महाराष्ट्र, तमिलनाडु उस साइड की प्रमुख फसल है, लेकिन अपने राजस्थान की नहीं है। चलो यहाँ पे आपका विकल्प नंबर दो राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखो, उसके बाद प्यारे विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या है कि मोमबत्ती का जलना निम्नलिखित में से कौन से परिवर्तन का उदाहरण है। ये आपके लिए एक अच्छा प्रश्न पूछा गया है, इस पे आप ट्रिपल स्टार लगा लो चाहिए। ये साइंस का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से मोमबत्ती का जलना किस परिवर्तन का उदाहरण है। केवल भौतिक परिवर्तन का है, केवल रासायनिक परिवर्तन का है, भौतिक रासायनिक दोनों का है, न भौतिक और न ही रासायनिक। बताओ। अरे मोमबत्ती का जलना है ना, मोमबत्ती का जलना वो आपका भौतिक और रासायनिक दोनों का है, ध्यान रख लेना, दिमाग में फिट कर लेना। विकल्प नंबर आपका तीन राइट हो जाएगा। मोमबत्ती का जलना आपका भौतिक और रासायनिक दोनों परिवर्तन का उदाहरण है। एक आपका आता है मोमबत्ती का पिघलना, तो वो किसका है, मोमबत्ती का केवल पिघलना है ना, तब आपका रासायनिक हो जाएगा, और मोमबत्ती का जलना आए ना तब भौतिक रासायनिक दोनों हो जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन देखो। उसके बाद प्यारे विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या है कि सु उपसर्ग रहित शब्द बताओ भाई। उपसर्ग प्रत्यय से कन्फर्म शब्द आएगा, हर क्लास में बताता हूं। शब्द की है ना, कोई शब्द है, मान लो शब्द है, उसके लास्ट में प्रत्यय लगते हैं और पहले उपसर्ग लगते हैं। अगर आपको एग्जाम में कोई भी उपसर्ग प्रत्यय पूछ ले, एक शानदार ट्रिक आपकी क्या है, प्रत्येक जो भी आपको प्रत्यय या फिर उपसर्ग शब्द पूछे उसको मन ही मन में कम से कम आपको तीन बार बोलना है, तीन बार बोलना है। तीन बार आप बोलोगे तो आपको खुद को पता चल जाएगा कि इसमें कौन सा उपसर्ग है और कौन सा नहीं है। सु उपसर्ग रहित पूछा है, रहित स्वागत में तो सु उपसर्ग है और सुदूर में भी सु उपसर्ग है, सुक्रम में भी आपका सु उपसर्ग है, लेकिन सरस है ना, सरस, सरस शब्द, इसमें कोई आपका सु उपसर्ग नहीं है। इसमें क्या है सर जी, सु उपसर्ग नहीं है। तो विकल्प नंबर एक है ना, ये आपका राइट हो जाएगा। विकल्प नंबर एक बताने वाले सारे के सारे राइट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन, उसके बाद विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या पूछा गया है किस शब्द में आवट पड़ते हैं। ये भी एक अच्छा प्रश्न है। आवट, आवट नहीं, अच्छा नहीं का यहां पर मैं बोल रहा हूं इसलिए बोलता हूं मैं आपको, हमेशा प्रत्येक प्रश्न को दो बार पढ़ा करो, नहीं है या फिर है, क्या पूछा है वो आपको ध्यान से देखना है। पेपर में भी दो बार पढ़ना है, क्लास में भी दो बार पढ़ना है। तो किस शब्द में आवट प्रत्यय नहीं है, ये बात आपसे पूछी गई है। देखो आप सभी को पता है थकावट में पर, आवट प्रत्यय नहीं है क्या, बिल्कुल है सर जी। अरे लिखावट में नहीं है क्या, बिल्कुल है। सजावट में नहीं है क्या, बिल्कुल है। महावट में कोई है क्या, बिल्कुल नहीं है। जैसे आपको पता है अरे थक, ये आपका मूल शब्द हो गया, इसमें आवट प्रत्यय जुड़ गया, ठीक है। उसके बाद लिख आपका क्या हो गया, मूल शब्द, और आवट आपका क्या जुड़ गया, प्रत्यय जुड़ गया। उसके बाद सज आपका मूल शब्द हो गया, उसमें क्या हो गया, आवट प्रत्यय जुड़ गया। लेकिन इसमें बताओ कहां महा, मह क्या होता है, मह, तो ये क्या है, इसमें कोई आउट प्रत्यय का उपयोग नहीं किया गया है। चलो अगला क्वेश्चन देखो। उसके बाद विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या है कि शुद्ध के लिए शुद्ध अभियान, शुद्ध के लिए शुद्ध अभियान कार्यक्रम किस वर्ष शुरू किया गया।
शुद्ध के लिए शायद यहाँ पे युद्ध अभियान है, ऐसा कुछ है ना, तो वो कार्यक्रम कब शुरू किया गया? तो प्रमुख अभियान और योजना है ना, इनको एकदम अच्छे से देख लेना, एग्जाम में कंफर्म क्वेश्चन बनेगा। तो ये आपका किया गया था 2020 के अंदर। साथ में डेट याद और करना, क्योंकि सब ऑप्शन में आपको 2020 देखने को मिलेगा, सब ऑप्शन में अक्टूबर देखने को मिलेगा, लेकिन डेट ईयर सब कुछ याद करना है। जैसे ये आपका कार्यक्रम है ना, ये 26 अक्टूबर कब किया गया? 26 अक्टूबर 2020 को किया गया। विकल्प नंबर आपका यहां से दो राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, उसके बाद विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, घर घर औषधि योजना के अंतर्गत किन किन औषधीय पौधों का वितरण किया जाएगा? ये एक अच्छा प्रश्न भाई। आपको पता है घर घर औषधि योजना है ना, ये आपकी लगभग 2021 में शुरू की गई थी, तो उसके अंतर्गत 2021 में 22 में ये शुरू हुई थी ना, तो उसके अंतर्गत आपकी किन किन औषधीय पौधों का वितरण किया जाएगा? तो इसमें देखो आपका एक तो तुलसी व गिलोय है, सही बात है, एक आपका अश्वगंधा है, ये भी सही है, एक आपका कोलमेघ है, ये भी सही है, यानी ये सभी है ना, ये सभी हो जाएंगे। इन सभी का क्या जाएगा, इन सभी का वितरण किया जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन देखो। उसके बाद विद्यार्थियों, हाँ ये करंट का प्रश्न था भाई, सबके क्वेश्चन डाले हैं। उसके बाद अगला प्रश्न क्या है कि राजस्थान जन सूचना पोर्टल का प्रारंभ कब हुआ? ये एक अच्छा प्रश्न पूछा गया भाई, राजस्थान जन सूचना पोर्टल का प्रारंभ कब हुआ? तो इसका प्रारंभ आपका हुआ था 1 जनवरी 2015 नहीं होगा, इसका प्रारंभ आपका हुआ था 13 सितंबर 2019 को। डेट आपकी 13 हो जाएगी, मंथ आपका सितंबर हो जाएगा और ईयर आपकी 2019 हो जाएगी। तो विकल्प नंबर 2 बताने वाले सारे के सारे राइट हो जाएंगे। विकल्प नंबर क्या हो जाएंगे, 2 बताने वाले सारे के सारे राइट हो जाएंगे। चलिए उसके बाद पहले विद्यार्थियों आपका अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि एमएस पावर पॉइंट में न्यू स्लाइड ऐड करने की शॉर्टकट की क्या है। बोला था ना सबके क्वेश्चन डाले हैं, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन आपके लिए। एमएस पावर पॉइंट में न्यू स्लाइड ऐड करने की शॉर्टकट की पूछी आपसे, तो इसकी शॉर्टकट की क्या है? कंट्रोल प्लस एन है, कंट्रोल प्लस एम है, कंट्रोल प्लस एक्स है, कंट्रोल प्लस के है। कंट्रोल प्लस एक्स से तो सब कुछ कट जाता है ना, और कंट्रोल we से शायद पेस्ट होता है, लेकिन यहाँ पे न्यू स्लाइड की पूछी है, तो न्यू स्लाइड के लिए अपन क्या करेंगे, कंट्रोल के साथ क्या करेंगे, एम का बटन दबाएंगे। कंट्रोल के साथ क्या करेंगे, एम का बटन दबाएंगे, तो विकल्प नंबर आपका 2 राइट हो जाएगा। एक आपका पूछा जाता है कि कंप्यूटर में रिफ्रेश करने की शॉर्टकट की क्या है, तो उसकी शॉर्टकट है ना, उसकी शॉर्टकट हो जाएगी एफ फाइव का बटन। एफ फाइव का बटन अगर हम कंप्यूटर में दबाएंगे ना, कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में, तो वो फिर वो रिफ्रेश हो जाएगा, उसमें माउस की भी आवश्यकता नहीं पड़ती है। वो क्या होती है, उसकी शॉर्टकट की होती है। चलो अगला क्वेश्चन देखो। उसके बाद प्यारे विद्यार्थियों ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विजय दांदेथा का संबंध है। विजय दांदेथा का संबंध देखो, विजय दांदेथा का किस नाम से जाना जाता है, बिज्जी के नाम से। अगर आपको पूछ लिया जाए कि किस आपके व्यक्तित्व को बिज्जी के नाम से जाना जाता है या आपके विजय दांदेता को जाना जाता है। और एक बात आपको ये ध्यान रखनी है, विजय दांदेता का संबंध पूछा है बीकानेर, जैसलमेर, जोधपुर, प्रतापगढ़, तो इनका संबंध आपका हो जाएगा सर जी जोधपुर जिले से। विजय दांदेता का संबंध कौन से जिले से है? जोधपुर जिले से है। विकल्प नंबर सी बताने वाले सारे के सारे विद्यार्थी क्या हो जाएंगे? राइट हो जाएंगे। तो चलिए विकल्प नंबर तीन को अपन क्या कर देते हैं? लॉक कर देते हैं। चलो अगला क्वेश्चन देखो। उसके बाद प्यारे विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? पत्थरमार होली कहाँ की प्रसिद्ध है? जैसे हमने देखी थी ना लठमार होली, लठमार होली तो कहाँ की है? श्री महावीर जी की है। तो उसी हिसाब से आपको क्वेश्चन में पूछा गया है, ये भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है राजस्थान जी की से, कि जैसे पत्थरमार होली है ना, ये आपकी कहाँ की प्रसिद्ध है? अजमेर, करौली, बीकानेर, बाड़मेर। तो यहाँ पे सर जी आपका विकल्प नंबर चार राइट हो जाएगा, बाड़मेर की। पत्थरमार होली आपकी कहाँ की है? बाड़मेर की है। विकल्प नंबर डी यानी चार बताने वाले सारे के सारे राइट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखो। उसके बाद आपका अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अगला है कि चित्रकूट जल प्रपात, यहाँ पे प्रताप नहीं है, यहाँ पे प्रपात नाम है भाई, ध्यान से देखना, यहाँ पे क्या नाम है? प्रपात। हाँ, तो चित्रकूट जलप्रपात किस राज्य में स्थित है, ये बात पूछी गई है। छत्तीसगढ़, झारखंड, उत्तराखंड या फिर ओडिशा। ये थोड़ा सा आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चित्रकूट जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? तो सर जी ये कौन से राज्य में हो जाएगा रे? अरे ये कौन से में हो जाएगा? ये आपके हो जाएगा यहाँ पे विकल्प नंबर ए यानी छत्तीसगढ़ के अंदर। कौन से राज्य में स्थित है? ये आपके छत्तीसगढ़ के अंदर स्थित है। विकल्प नंबर एक बताने वाले सारे के सारे क्या हो जाएंगे? राइट हो जाएंगे। तो चलिए अपन क्या कर लेते हैं, विकल्प नंबर एक को राइट कर देते हैं। चलो उसके बाद प्यारे विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि सौर वेधशाला किस जेल में स्थित है? ये एक अच्छा क्वेश्चन आपसे पूछा गया, इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा। सौर वेधशाला किस जेल में स्थित है? पिछोला जेल में है, जयसमंद जेल में है, राजसमंद जेल में है या फिर फतेह सागर जेल में है? तो इसमें आपका विकल्प नंबर कौन सा राइट हो जाएगा? इसमें विकल्प नंबर, हाँ विकल्प नंबर चार बताने वाले सारे के सारे राइट हो जाएंगे। जो आपकी सौर वेधशाला है ना, ये आपकी फतेह सागर झील में हो जाएगी, फतेह सागर झील में। एक बात ध्यान रखना, जो जयसमंद झील है ना, ये राजस्थान की सबसे बड़ी कृत्रिम पानी की झील है, कृत्रिम पानी की मीठे पानी की झील है, मीठे पानी की झील है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। पिछोला झील आप सभी को पता है, पिछोला और जयसमंद दोनों ही आपकी कहाँ पर है? उदयपुर के अंदर है। राजसमंद झील आपकी राजसमंद के अंदर हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखो, हाँ ये बात आपको बतानी है कि फतेह सागर झील है ना, ये आपकी कौन से जिले में है, ये बात आपको कमेंट करके बतानी है। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद विद्यार्थियों अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, राजस्थान लोक सेवा आयोग का गठन कब हुआ? ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट आपके लिए। मैंने आपको बताया था जैसे राजस्थान लोक सेवा आयोग का जो मुख्यालय है ना, वो तो आपका अजमेर के अंदर है, ये बात मैंने आपको बताई थी। लेकिन प्रश्न में आपको अभी ये पूछा है कि राजस्थान लोक सेवा आयोग का गठन कब हुआ? बीस अगस्त उन्नीस सौ उनचास को, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, तीस मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। तो राजस्थान लोक सेवा आयोग का गठन हुआ था सर जी आपका बीस डेट ध्यान रखना 20 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। कब हुआ था रे? 20 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। विकल्प नंबर एक बताने वाले क्या हो जाएंगे? सारे के सारे राइट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद प्यारे विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, सीपीयू इनमें से क्या है? ये एक अच्छा प्रश्न आपके कंप्यूटर से, ये एक अच्छा प्रश्न आपका पूछा गया है कंप्यूटर से, ध्यान रख लेना। प्रश्न क्या पूछा गया है कि सीपीयू इनमें से क्या है? सॉफ्टवेयर है, सर्किट है, या फिर पेरिफेरल है, या फिर चिप है। तो आप सभी को पता है सीपीयू एक क्या है? सीपीयू एक चिप होती है। क्या होती है भाई? सीपीयू एक क्या होती है? चिप होती है, ये बात आपको पता है। तो विकल्प नंबर आप क्या हो जाएगा, चार को राइट कर देना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। उसके बाद अगला प्रश्न है कि इंटरनेट का जनक किसे कहा जाता है? ये एक अच्छा प्रश्न है भाई, इंटरनेट का जनक किसे कहा जाता है? इंटरनेट का जनक आपको पता है किसको कहा जाता है? विंट सर्फ को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? विंट सर्फ को कहा जाता है। एक आपके आते हैं कंप्यूटर के जनक, तो कंप्यूटर के जनक आपको पता है किसको कहा जाता है? चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है। कंप्यूटर के जनक कौन है? चार्ल्स बेबेज। और आपके इंटरनेट के जनक कौन है? विंट सर्फ। और दोनों में कंफ्यूज मत होना, एक क्वेश्चन आपका आ सकता है कोई भी शिफ्ट में हो, लेकिन एक क्वेश्चन आपका आ सकता है। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, राजस्थान सरकार द्वारा किस वर्ष उड़ान योजना की शुरुआत की गई थी? ये एक अच्छा प्रश्न है, बोला था ना कि आपके सब सब्जेक्ट के क्वेश्चन डाले हैं, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। राजस्थान सरकार द्वारा किस वर्ष उड़ान योजना की शुरुआत हुई थी या फिर की गई? 2018, 2019, 2021, 2020। तो उड़ान योजना की शुरुआत पूछी है। उड़ान योजना की शुरुआत है ना, ये आपकी सन 2021 के अंदर की गई। मेरे विद्यार्थियों मैं आपको बता रहा हूँ प्यारे विद्यार्थियों, प्रमुख योजना है ना, योजना और प्रमुख आपके जितने भी और है ना आयोग और इनके गठन, इनको एकदम अच्छे से याद कर लेना भाई। योजना से तो मैं बोल रहा हूँ कन्फर्म प्रश्न बनेगा, एकदम अच्छे से आपको कर लेना है याद। जैसे उड़ान योजना पूछे तो उड़ान योजना आपको पता है 2021 के अंदर शुरू की गई थी राजस्थान सरकार के द्वारा। उसके बाद अगला प्रश्न निकालें, चलो अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, माल मालदेव है भाई, ठीक है, यहाँ पे नाम करेक्शन कर लेना, मालदेव, क्या नाम है आपका? मालदेव। तो मालदेव के पश्चात मारवाड़ का शासक कौन बना, ये बात पूछी गई है। जैतमल, राम, चंद्रसेन, पृथ्वीराज। तो इसमें बताओ भैया आप कौन सा विकल्प राइट करोगे? मारवाड़ का शासक कौन बना था मालदेव के बाद? तो इसमें आपका सरजी विकल्प नंबर हो जाएगा दो राइट। मालदेव के बाद आपके शासक कौन बने थे? चंद्रसेन बने थे। कौन बने थे? चंद्रसेन। और चंद्रसेन आपको पता है, मालदेव को तो हसमत वाला राजा कहा जाता है, लेकिन चंद्रसेन को क्या कहा जाता है? मारवाड़ का पथ प्रदर्शक, ठीक है, और मारवाड़ का भुल्ला बिसरवा राजा। और मारवाड़ का प्रताप आदि उपनामों से जाना जाता है। और चंद्रसेन चंद्रसेन थे ना, ये मालदेव के बाद मारवाड़ के शासक बने थे, ये इनके बेटे थे। चलो अगला क्वेश्चन देखो। उसके बाद विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अगला प्रश्न है कि राजस्थानी चित्रकला का वैज्ञानिक विभाजन किसके द्वारा किया गया था? ये आपके कल्चर से और ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राजस्थानी चित्रकला का वैज्ञानिक विभाजन आपसे पूछा गया है। तो राजस्थान चित्रकला का वैज्ञानिक विभाजन आप सभी को पता है किसके द्वारा किया गया था? आनंद, ध्यान रख लेना, आनंद कुमार स्वामी के द्वारा किया गया। क्वेश्चन आ सकता है, ऑलरेडी भी पूछा जा चुका है। राजस्थान चित्रकला का वैज्ञानिक विभाजन किसके द्वारा किया गया? आनंद कुमार स्वामी के द्वारा। तो विकल्प नंबर दो बताने वाले सारे सारे क्या हो जाएंगे? राइट हो जाएंगे। चलिए विकल्प नंबर दो को अपन राइट कर देते हैं। अगला क्वेश्चन देखो। उसके बाद प्यारे विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अल्लाह जिलाबाई का जन्म कहाँ पर हुआ था? अल्लाह जिलाबाई, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अल्लाह जिलाबाई आप सभी को पता है मांड गायन से संबंधित है। हर क्लास में मैंने आपको बताया था किससे संबंधित है? अरे मांड गायन से संबंधित है। और इनका जो जन्म है ना, ये आपके बीकानेर डिस्ट्रिक्ट के अंदर हुआ था। उन्नीस सौ बयासी के समथिंग इनको पद्मश्री पुरस्कार भी मिला था, उन्नीस सौ बयासी के समथिंग में। और ये क्वेश्चन सेटी ग्रेजुएशन लेवल के एग्जाम में भी आया था, इसलिए बोल रहा हूँ एकदम अच्छे से याद कर लेना। अल्लाह जिलाबाई का जन्म आपका बीकानेर में हुआ था और ये मांड गायन से संबंधित है। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म आपका सुमेलित नहीं है? देखो भाई यहाँ पे कौन सा सुमेलित नहीं है ये बात आपसे पूछी गई है। देखो आप सभी को पता है मेटर बांध कावेरी हो जाएगा और नागा नागार्जुन सागर बांध एक कृष्णा नदी हो जाएगा। नागार्जुन सागर बांध है ना, ये आपका हैदराबाद के अंदर है। कहाँ पर है? हैदराबाद के अंदर। और नदी आपकी कृष्णा है, सही बात है। थीन बांध रावी सही है। सरदार सरोवर बांध कोसी नदी गलत हो जाएगा क्योंकि सरदार सरोवर बांध आपका नर्मदा नदी पर हो जाएगा। ठीक है, ये थोड़ा सा करेक्शन था, यानी सुमेलित नहीं है ये पूछा था, तो इसमें आपका विकल्प नंबर तीन राइट हो जाएगा। विकल्प नंबर तीन बताने वाले सारे सारे विद्यार्थी राइट हो जाएंगे। अगला प्रश्न देखो। उसके बाद प्यारे विद्यार्थियों आपका ये अच्छा क्वेश्चन है इंडिया जीके से भाई, सारे सब्जेक्ट के क्वेश्चन डाले, ये इंडिया जीके से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। जैसे प्रश्न है कि रूपकुंड झील कहां पर स्थित है? उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, केरल, जम्मू कश्मीर, चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। तो रूपकुंड झील है ये आपकी कहां पर है? ये सर जी आपकी हो जाएगी उत्तराखंड के अंदर। रूपकुंड झील आपकी कहां पर है भाई? उत्तराखंड के अंदर है। विकल्प नंबर आपका यहां से एक राइट होगा। विकल्प नंबर एक बताने वाले क्या हो जाएंगे? सारे के सारे राइट हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखो। उसके बाद विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या है? बंद बारेठा वन्य जीव अभ्यारण्य राजस्थान के कौन से जिले में अवस्थित है? ये भी एक अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। बंद बारेठा वन्य जीव अभ्यारण्य है ये आपके राजस्थान के कौन से जिले में है? जोधपुर, उदयपुर, भरतपुर, कोटा। तो ये आपका कहां पर हो जाएगा? ये सर जी आपके भरतपुर जिले के अंदर हो जाएगा।
यहाँ पे विकल्प नंबर आपका सी राइट हो जाएगा, बंद बारेठा, एकदम अच्छे से याद कर लेना। चलिए अगला क्वेश्चन देखो। उसके बाद अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया, राजस्थान में पहले लोकायुक्त कौन थे भाई? ये क्वेश्चन सीईटी ग्रेजुएशन लेवल के एग्जाम में भी आ चुका है, वापस आपका रिपीट हो सकता है कि राजस्थान के पहले लोकायुक्त कौन थे। तो इसमें आपके ऑप्शन नंबर है ना चार, ये राइट हो जाएंगे। यानी राजस्थान के पहले लोकायुक्त कौन थे भाई? आईडी दुआ। कौन थे? आईडी दुआ हो जाएंगे। विकल्प नंबर आपका चार राइट हो जाएगा। विकल्प नंबर क्या हो जाएंगे? चार बताने वाले सारे सारे राइट हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखो। उसके बाद विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, हीमोग्लोबिन में क्या होता है? हीमोग्लोबिन में क्या है? जैसे आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, पौधों की पत्तियों में पाए जाने वाला पदार्थ हीमोग्लोबिन क्या है ये पूछा है। व्हाट इज हीमोग्लोबिन? पौधों की पत्तियों में पाए जाने वाला पदार्थ है क्या? गलत बात है भाई। या फिर बोन मेरो में पाए जाने वाला पदार्थ है क्या? गलत है। मानव रक्त में पाए जाने वाला पदार्थ है, ये सही बात हो जाएगा। अरे हीमोग्लोबिन आपका क्या हो जाएगा? मानव के रक्त में पाए जाने वाला क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा? एक पदार्थ हो जाएगा। तो इसमें विकल्प नंबर सी राइट हो जाएगा। हीमोग्लोबिन किसको बोलते हैं? मानव के रक्त में जो पदार्थ पाया जाता है ना उसको हीमोग्लोबिन का बोला जाता है या फिर कहा जाता है। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ से तीन राइट हो जाएगा ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखो। उसके बाद विद्यार्थियों अगला प्रश्न क्या है, आरएच कारक का नाम संबंधित है। तो आरएच कारक का, आरएच कारक का नाम है ना, ये एक प्रकार के बंदर से संबंधित है अभी। चलिए अगला प्रश्न देखिए, ये ठीक है, गांधी सागर बांध कहां पर स्थित है? गांधी सागर बांध है ये कहां पर स्थित है? तो गांधी सागर बांध के बारे में पूछा ये कहां पर है, तो ये आपका सर जी भानपुरा मध्य प्रदेश के अंदर हो जाएगा। और ये भानपुरा मध्य प्रदेश के अंदर इसकी आपकी ऊंचाई पूछी थी ना एक साइड गांधी सागर बांध की, तो ये आपकी कितने मीटर लंबा ऐसा कुछ क्वेश्चन था, उसमें बासठ मीटर हो जाएगा ना। और एक प्रश्न आपसे ये पूछा गया था, गांधी सागर बांध है ना ये आपके कौन सी नदी पर है? तो ये आपकी चंबल नदी पर है। गांधी सागर बांध कौन सी नदी पर है? चंबल नदी पर है। ये भी बात आपको साथ में ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन देखो। उसके बाद विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या है, इनमें से कौन सी आउटपुट डिवाइस नहीं है? ये एक अच्छा क्वेश्चन पूछा आपसे, निम्नलिखित में से कौन सी एक आउटपुट डिवाइस नहीं है? जैसे आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, प्रिंटर, स्पीकर, माइक्रोफोन, प्लॉटर। तो आउटपुट डिवाइस कौन सी नहीं है ये बात पूछी गई है। तो इसमें देखो आपको पता है आउटपुट डिवाइस है ना, आउटपुट डिवाइस प्रिंटर तो है, स्पीकर भी है और प्लॉटर भी है, किंतु परंतु बट माइक्रोफोन आपका आउटपुट डिवाइस नहीं है। विकल्प नंबर आपका तीन राइट हो जाएगा। विकल्प नंबर तीन बताने वाले क्या हो जाएंगे, सारे के सारे राइट हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। उसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, गणना और तुलना के लिए कंप्यूटर में किस भाग का उपयोग करते हैं? ये एक अच्छा क्वेश्चन है भैया आपके लिए, ये आपके लिए एक अच्छा प्रश्न है, एकदम अच्छे से बताना भाई।
गणना और तुलना के लिए कंप्यूटर के किस भाग का प्रयोग करते हैं? कंट्रोल यूनिट का गलत, रोम का गलत, रजिस्टर का, अरे रजिस्टर का कैसे करेंगे, कंप्यूटर का पूछ रहा है, तो हम इसका A L A L U का प्रयोग करेंगे। कंप्यूटर में अपन अगर गणना या फिर तुलना का अगर कार्य कर रहे हैं तो किसका प्रयोग करेंगे? ए एल यू का करेंगे। विकल्प नंबर एक बताने वाले क्या हो जाएंगे? सारे के सारे राइट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद प्यारे विद्यार्थियों अगला प्रश्न देखो, ये क्वेश्चन करवाया था ना, सरदार सरोवर परियोजना के बारे में पूछा है कि किस नदी पर बनी हुई है। सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर बनी हुई है, ये बात पूछी गई है। तो ये तो मैंने बताया था भाई, नर्मदा नदी पर है। सरदार सरोवर परियोजना कौन सी नदी पर है? नर्मदा नदी पर है। और नर्मदा नदी का जो आपका नर्मदा और आपकी सोन नदी है ना, नर्मदा और सोन नदी, उनका जो उद्गम है वो भी मैंने बताया था आपको अमरकंटक से है। उनका उद्गम कहाँ से होता है? अमरकंटक से, ये भी बात मैंने बताई थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। उसके बाद विद्यार्थियों अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। ये एक अच्छा प्रश्न है भैया आपके लिए, ये एक अच्छा क्वेश्चन है, स्टार लगा लो अभी के भी। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? नांगल बांध सतलज नदी दिखा रखा है, सरदार सरोवर परियोजना नर्मदा नदी दिखा रखा है, सही बात है। नांगल बांध भी सतलज है, ये भी सही है। हीराकुंड बांध महानदी, ये भी सही है। किंतु परंतु बट नागार्जुन सागर बांध गोदावरी नदी है क्या? अरे नागार्जुन सागर बांध आपका गोदावरी नदी थोड़ी होगा, राइट? नहीं होगा गुरुजी। तो इसमें कौन सा होगा? इसमें सर जी आपका नागार्जुन सागर बांध है ना, नागार्जुन सागर बांध ये आपके कृष्णा नदी पर है। कौन सी नदी पर है? अरे कृष्णा नदी पर है। और कौन से क्षेत्र में है ये आपका? ये है हैदराबाद में है। कहाँ पर है भाई? हैदराबाद के अंदर है। दोनों बातें आपको पता होनी चाहिए, एक तो आपका ये बांध कहाँ पर है और एक आपका ये कौन सी नदी के किनारे है। तो दोनों बात मैंने आपको ऑलरेडी बता रखी है। तो यहाँ पे आपका विकल्प नंबर तीन राइट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए। उसके बाद अगला प्रश्न है कि विंडोज सेवन क्या है? तो विंडोज सेवन आपको पता है क्या है भाई? विंडोज सेवन के बारे में पूछा ये क्या है, ये एक अच्छा प्रश्न है भाई आपके लिए। तो विंडोज सेवन आपका सर जी हो जाएगा एक ऑपरेटिंग सिस्टम। क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम है। चलिए ये कंप्यूटर से संबंधित क्वेश्चन था, ये ऑपरेटिंग सिस्टम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, उसके बाद अगला प्रश्न है कि पूर्व मैदान का भाग नहीं है। ये एक अच्छा प्रश्न वापस इंडिया जी के rajasthan gk से बना है। पूर्वी बेसिन का मैदान, पूर्वी बेसिन का मैदान है ना, उसका कौन सा भाग नहीं है? चंबल बेसिन तो इसका भाग है भाई, छप्पन का मैदान भी आपका भाग है, और बनास बेसिन ये भी भाग है, और जो आपका ना लूणी बेसिन ये भाग नहीं है, क्योंकि लूणी बेसिन तो आपके मरुस्थल के अंदर आता है। ये तो किसके अंदर आता है? मरुस्थल के अंदर आता है, ये कोई पूरी मैदान का भाग नहीं है। तो विकल्प नंबर आप यहाँ पे दो बताने वाले क्या हो जाओगे, सारे के सारे राइट हो जाओगे। दो नंबर विकल्प को आप क्या कर लो, लॉक कर लो भाई। चलो अगला क्वेश्चन देखो। उसके बाद विद्यार्थियों आपका अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अगला प्रश्न है कि रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य के लिए असत्य कथन बताओ भाई। ये एक अच्छा वापस आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। ये क्या एक अच्छा वापस आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य के बारे में आपको क्या बताना है, असत्य कथन बताना है। तो इसमें आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, इसमें आपका विकल्प नंबर कौन सा राइट हो जाएगा? जैसे आपको पता है यह अभ्यारण्य कोटा जिले में है, यह राज्य का एक मात्र गैर बाघ परियोजना क्षेत्र है जहां बाघ पाए जाते हैं, ये सही बात है। इस अभ्यारण्य में मेज नदी से, इस अभ्यारण्य से मेज नदी है ये निकलती है, सही बात है। ये दोकड़ा जाति के वृक्ष पाए जाते हैं यहाँ पर, ये भी सही है। रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य कोटा में, ये गलत बात है भाई, रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य कोटा में थोड़ी ना, ये तो बूंदी के अंदर है। कहाँ पर है? बूंदी के अंदर है। और प्रश्न में क्या पूछा था कि कौन सा कथन असत्य, ये देख लो साफ साफ बोला था असत्य कथन, तो ये आपका हो जाएगा कोटा में नहीं है, ये बूंदी के अंदर है। विकल्प नंबर आपका एक राइट हो जाएगा, एक नंबर विकल्प आपका असत्य हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, उसके बाद अगला प्रश्न है कि भारत के किस प्रदेश में, भारत के किस प्रदेश में उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन मिलते हैं? ये भी एक अच्छा प्रश्न है भाई, भारत के किस प्रदेश में उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन मिलते हैं? मालवा के पठार में, कर्नाटक में, पूर्वी घाट में, उत्तरी पूर्वी भारत में। तो उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन कहाँ पर मिलते हैं ये बात पूछी गई है। तो ये आपके मिलते हैं कहाँ पर? ये आपके उत्तरी पूर्वी भारत में मिलते हैं। विकल्प नंबर चार बताने वाले क्या हो जाएंगे? सारे के सारे राइट हो जाएंगे। विकल्प नंबर चार को आप क्या कर देना, राइट कर देना। तो विद्यार्थियों ये तो आज आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। अभी ईमानदारी से आप मुझे ये कमेंट करके बताना कि आपको क्लास कैसी लगी। ईमानदारी से प्रत्येक विद्यार्थी कमेंट करके बताएंगे कि आपको क्लास कैसी लगी। लगभग मैंने आपको चालीस पचास क्वेश्चन से प्लस करवा दिए, तो ईमानदारी से बताना है। एक विद्यार्थी मैं आपको वापस अब बोल रहा हूँ, टेलीग्राम चैनल को आप अत्यावश्यक रूप से ज्वाइन कर लेना भाई, अत्यावश्यक रूप से आपको ज्वाइन कर लेना है, ठीक है, सभी को। और टेलीग्राम की लिंक है ना मैंने कमेंट बॉक्स में पिन कर रखी है और मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रखी है, दोनों के थ्रू आप लिंक ज्वाइन से, लिंक से ज्वाइन कर सकते हो, या फिर आप जोरावर ऑफिशियल नाम सर्च कर देना। और जितने भी स्टूडेंट हैं वो सारे सारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ईमानदारी से कमेंट करके बताना कि आपको क्लास कैसी लगी। जितने भी विद्यार्थी क्लास देख रहे हैं सारे के सारे मुझे ईमानदारी से कमेंट करके बताना कि क्लास कैसी लगी। अब देखो विद्यार्थियों मैं आपको इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ, जैसे अभी आपका है ना ये मैराथन क्लास लेने का टाइम नहीं है, ठीक है, और बुक पढ़ने का टाइम नहीं है। अभी आप ज़्यादा से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ो, इंपॉर्टेंट नोट्स पढ़ो, ओल्ड क्वेश्चन पढ़ो, इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स पढ़ो, वहाँ से क्वेश्चन बनेंगे और वो आपको मैं सब कुछ टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दूंगा, उसको ज्वाइन कर लेना, बस ज्वाइन करना है, वहाँ पर आपको सब कुछ मटेरियल है मिल जाएगा। तो क्लास को आज हम यहीं पे समाप्त करते हैं। मेरे हिसाब से आपको क्लास में मजा आ गया है और आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और आपने टेलीग्राम को ज्वाइन कर लिया होगा। अगर टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो अभी भी आपके पास समय है, टेलीग्राम को लिंक के थ्रू ज्वाइन कर लेना। और क्लास कैसी लगी कमेंट करके बताना, कितने क्वेश्चन सही हुए वो भी बताना। और आज की क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं। धन्यवाद।